में सुभाश नगर रेलवे फाचक के पास संदिक द बॉक्स में हैं संदिक द बॉक्स मिलने की सूचना पर देर रात दादर एक्स्प्रेस को रोका गया सूचना पर आरपीफ की टीम मौके पर पहुंची संदिक द बॉक्स को हटाया गया जाच में खाली काचन निकले हैं बॉक्स को हचाने की बार ट्रेन को रवाना किया गया तो ये पहली कोई कोशिश नहीं है ट्रेन को डिरेल करने की इसे पहले भी इस तरीकी की घटना अजमेर में सामने आ चुकी है और एक बार फिर से वही कोशश की गई थी, बॉक्स को पट्री से हटा कर देखा तो वो खाली काटन बरामत हुए है 15 मिनट बाद ट्रेक पर यता जो है वो सुचारू की गई लगा था डिरेल करने की कोशश जो है वो की जा रही है कई बार इसको लेकर रेलवे की तरफ से कहा भी गया है कि ऐसे लोगों को बक्षा नहीं जाएगा जो इस तरीके से ट्रेन को डिरेल करने की कोशश करते हैं इससे पहले भी पट्रियों पर पत्थर और कई ऐसे सामान जो है वो बरामत किये गए थे जिससे ये साफ अंदेशा लगाया जाता है कि ट्रेन को डिरेल करने की कोशश बड़े हादसे की कोशश की जा रही है और आज भी कुछ ऐसा ही हुआ है जो हाँ पर रेलवे फाचक पर कुछ संदिक्द काचन मिले थे और चलिए आगे बढ़ते हैं जैसल मेर के भणियाना थाने में करोडों की जमीन फर्जी तरीके से बेचने का मामला सामने आया है पेड़ित ने नौ गाओं के लोगों को नामजद केस दर्ज करवाया है पॉलिस ने केस दर्ज कर जान शुरू कर दिया है कुछ रचित दस्तावेश तैयार कर बदमाशों ने मांजबा गाओं में उसकी 250 भीगा जमीन का फर्जी तरीके से रजिस्ट्री कर बेच दी तुएं चित्तावगर नार्कोटेक्स विभाग की टीम ने नश्य की बड़ी खेप पकड़ी है मुकबीर की सूचना पर कारवाई करते हुए नार्कोटेक्स की टीम ने चित्तावगर उदैपुर मार्ग पर कारवाही करते हुए कंटेनर में तसक्री किया जा रहा आठ कुंट्रल से अधिक अफीम डोडा चुरा जब्द कर चौला को गिरफतार किया चौला के खिलाप NDPS एक्टर के तहत मामला दर्च कर आगी की कारवाई शुरू कर दी गई है नार्कोटेक्स टीम के मताबिक जब ट्रक कंटेनर को रुखवा कर तलाशी ली तो उसमें किराना सामागरी के आर्मे तसक्री किया जा रहा 43 कटों में भरा 823 किलो 325 ग्राम अफीम डोडा चुरा मिला है 12 जिले के शहाबाद में बेटियों ने रूडी वादी परंपरा को तोड़ते हुए मां की मौत के बाद ना सिर्फ उनकी अर्थी को कंदा दिया बलकि शम्शान में धार्मिक रिती रिवाज के साहथ पिता को मुखागनी भी दी आपको बता दे कि शहाबाद शेत्र में इस सरह का एक मामला सामनी आया है जहां बेटियों ने किसी को मुखागनी दी है दरसल शहाबाद निवासी 80 वर्षे शकुंतला देवी का निधन हो गया मृतका शकुंतला के पांच बेटिया ऐसे में उनकी बेटी ने मुक्तिधाम में पहुँचकर अंतम संसकार की सारी प्रक्रिया को पूरा किया खबर बाना से है जहां जिले के चीपा बढ़ाद तहसील के ग्राम पचाड के ग्राम गुलखेडी में प्रशासन आबादी भूमी पर हो रहे अतिक्रमन को हटा नहीं पा रहे हैं और जिसके चलते ग्रामी निजी भूमी पर शबो का अंतम ससकार करने के लिए मजबूर हो रहे आपको बता दे कि ग्राम सभा में उक्ति भूमी पर अतिक्रमन हटा शम्चान घात कचरा पात्रय यात्फरी प्रतिक्षालय सामदाइक भवन के निर्मान का प्रस्ताव पास क संयोग ना मिलबाने की वज़ह से योजनाय परवान नहीं चड़ पा रही ग्राम पंचायद सर्पंच सरीता शर्मा ने प्रशासन पर लापरवाही का आरोप लगाते हुए का है कि इस बारे में जिला कलेक्चर और S.P. को कई बार पत्र लिकर पुलिस जापता मागा गया ह लेकिन प्रशासन कोई कारवाही नहीं कर रहा अधिकारी विकास अधिकारी को कई बार पत्र लिखकर आउगत कराया गया इसके बाव जूद भी अधिकरमन नहीं हटाया गया है और अब खबर दौसा सी है जहां आजादी के 80 साल बाद भी सिकराय उपकंट के मुहलाई गाउं में अभी तक पक्का शम्शान नहीं बन पाया है बुद्वार को मुहलाई गाउं के शम्शान घाट की जो हालत देखी गई उससे हर कोई हैरान है गाउं में बच्चे की मौत हो गई बच्चे के परजन और ग्रामिन शम्शान घाट लेकर पहुँचे लेकिन शम्शान घाट में पहुँचने के बाद ही बारिश शुरू हो गई ग्रामिडों ने बच्चे की च्विता के उपर पाल लगाकर बरसात के पानी को रोका और अंतिम संसकार करने की प्रक्रिया करते रहे सानी लोगों की मांग है कि गाउं में पक्का शम्शान घार सरकार की उसे जल्द बनवाय जाए ताकि बरसात में गाउं वालों को अंतिम संसकार में कोई दिक्कत ना हो दॉलपूर जिले की मनिया थाना पोलिस और यूपी के मैनपूरी के एसोजी की टीम ने बड़ी कारवाई को अंजाम दिया है आगरा मुंबई राश्ट्री राजमार के इस्तित सुवा का बाग के नजदीक मुखीर की सूचना पर छेमार गैंग के आच बदमाशों को फकड़ा है बदमाशों के कबज से दोआ वैद हत्यार, जिन्दा कार्तूस, टंडे और अन्य उपकरंड भी बरामत किये गई है लंबे समय से जिले में चोरी और नकबजनी की घटनाओं में इजाफा देखने को मिल रहा पुलिस ने मुखबीर, तंत्र, साइबर सेल और अन्य तक्निकी यंत्रों के माध्यम से बदमाशों को अरिश्च किया है दौलपूर में, मनिया इलाके में और राजा खेडा और जगे पे जहाँ चोरिया हुई है छेमार गैंग जो थी वो इन चोरियों में लिप थी उनी से जब और पुष्टाच की गई है तो उन्होंने जो मांगरोल रोड पे सियापुरा, हिनोता, बीलपूर, वेतोर गाओं में जो घरों में गुसके जो चोरिया हुई है उन सब को कुबूला है भारत पाक सीमा, सिसटे, श्री, मातहिश्वरी, तनोट, राए, मंदिर और गंटियाली माता मंदिर में नवरात्वरी से पहले मंदिरों में साफसपाई, रंगरोगन, जोती, कलस्पी, साफसपाई के साथ ही तमाम तैयारिया की जा रही है बीएसफ, डीएजी, योगेंद्र सिंग, राठ और के निरदेश पर बीएसफ के अधिकारियों की देख रेक में दोनू मंदिरों की सपाई की जा रही है मंदिर के पुजारी ने बताया कि शाथ पक्ष में भगतों की भीड कम रहती है इसलिए इन दिनों मंदिर में सपाई और रंगाई पोताई की जा रही है माता के दर्बार में अभी यहां पर मातिस्वरी घंटी आली माता मंदी में अभी यह सक तयारियां चले रही और अब खबर बालुत्रा से है जहां वांचित अपराधियों की धर पकड के लिए विशेश अभ्यान चलाए जा रहे और विशेश अभ्यान के तहत सिंधरी थाना पुलिस ने सरनू टोल प्लाजा पर तोड़ फोड़ कर देश्चत फिलाने के मामले में 2000 का इनामी अरेस्ट किया गया है तो वहीं बालोत्रा जिले का टॉप 10 अपराधि हर्खा राम को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है इन अपराधियों को लेकर पुलिस पुरे मामले की जांच परताल कर रही है पुलिस ताना सिंदरी की सरनो टोल पर रात्री में टोल पर तोड़ पोड़ कर लूट की घटना की थी जिसमें पिछली एक साल से फरार मुलजिम हर्का राम पुत्र मूला राम जाट निवासी सम्धोडों का तलाब पुलिस ताना सिंदरी जो जिल्ले का टोप 10 में भी सामिल है जिस पर स्रिमान पुलिस अधिक्षक मोदे बालोतरा के दिसाद के देशन में आस उचना संकलन कर इसको दस्तियाब कर बात पूचता से क्रप्ता किया गया है शाही ट्रेन पैलिस ओन वील्स गुरुवार को जैपूर पहुंची सीजन के पहले सपर को तैग कर रही इस ट्रेन में देश विदेश के 35 टूरिस्ट गांधी नगर रेलबे स्टेशन पहुंचे यहाँ पारपरिंग अंदास में टूरिस्ट का स्वागत किया गया ट्रेन में सवाय सेलानी जब स्टेशन के प्लैटफॉर्म पर पहुंचे तो लोग कलाकारों ने उनकी अगवानी की इसके बाद लोग कलाकारों ने माथे पर तिलक और माला पहना कर अतितियों का स्वागत किया सभी सेलानी आज गुलाबी नगरी का दीदार करेंगे जैपर पहुंचे सेलानीों से बात की हमारी संबादा था महिमा जैन ने में एक स्वेस एक सेला में तो यहाम बाद पर क्याए सूना को जो पर सहरा कि खरे में स्वेस का और लुकिन है ивать जो with just that पाद राजस्थानीं पहुंचे है तो जब मिस तो पहंचता है जो दो नहीं होता है तोट पर कमपोजिशन और कहा जा सकता है विश्चर है राजिस्टान के एपिदेज और रजबार करेंगा जाती है तो जब यहाँ पर जब विदेशी सलारी पहुचा है तो जिम्मिदारी और बढ़ जाती है और ऐसे में आटीडीसी की और से यह ट्रेन चलाई जा रही है कोविट के बाद से यह ट्रेन फिर से शुरू हुई है और अब यह इस सीजन का पहला दोरा इस ट्रेन का है कामरामैन शेशिंग के साथ महिमा जायन यूजेटी चतारगर जिले की रावत भाटा में लवजिहाद का मामला आया सामने हालकी पोलिस ने यूवती को दस्तियाब कर लिया लेकिन हिंदू संगचन से जुड़े एक कारेकरता यूवक की गिरफतारी की मांग पर आड़ी है ये रेपोर्ट देखेए 20 सितंबर को लड़की घर से लापता हो गए पर जिलों ने समुदाय विशेश की यूवक के खिलाब ठाने में केस दर्श करवाया पोलिस ने लड़की को दस्तियाब कर चित तोड़ कर नारी निकेतन भेज दिया आरोपी के खिलाब जैसे भी ये इनके परिवार वाले रिपोर्ट देंगे उसकी कारवई की जाएगी केवल गुमसुदा प्रियंका थी उसको लाकेर उसके माता पिता को मिलाई है और उस तो रुक्सा सकी में जमा कराई गए सोमवार कोस दिला मुख्याले पर समधाय विश्रिष के युवक के पक्ष में दो लोग पहुच गए जिसकी सूचना पर हिंदू संगठन के कारकरता भी वहां परागे वहां पहले से मौजोद लोगों ने उन दोनों की धुनाईकारों में पुलिस को सौन पिला लेकिन हिं देनों को त्यार है इसलिए हम सब हिंदू संगरन यह उनकी लिए खड़े हैं नहीं वह नहीं आया उनके उनके रिस्तार वगए आया थे कोई चाहत पांची हमें जाता है कि हिंदू बेहन सुरक्षित रहे लओ जियात का सिकारना बने और वह हिंदू में रहे हिंदू द्र प्रदेश में एक सब इंस्पेक्टर ने खुद पहले खुद डमी कैंडिडेट की मदद से इंटर्वी और लेखित परिक्षा पास कर सरकारी नौकरी हासिल की और उसकी बाद दो सगे भाईयों मामा और अन्य दो रुष्टदारों को डमी कैंडिडेट से परिक्षा इस रेपोर्ट में देखिए इस्तेमाल कर एक एक करके छे लोगों को सरकारी ओहदे दिला दिये और चंद पैसों के लिए डमी कैंडिडेट बन कर सरकारी विभागों में सेंद लगाता चला गया ये कहानी तब शुरू होती है जब एक सब इंस्पेक्टर ने पहले खुद डमी कैंडिडेट की मदद से इंट्रिव्यू और लिखिट परीक्षा पास की और फिर दो सगे भाईयों मामा और अन्य दो रिष्टिदारों के लिए भी अलग अलग तीन प्रतियोगी भरती परीक्षाओं में डमी कैंडिडेट से परीक्षा दिलवाई अभी रोशन मिना ही अरेस्टेड है मनीश मिना ये सब इंस्पेक्टर है जो 2016 की परीक्षा की रिव्यू जो परीक्षा हुई थी 2008 में उसके बाद 2021 में ये सिवा में आये थे और अभी कनफर्मेशन होके नाचना बी आई में जो बॉर्डर इंटिलिजन्स की चौकी है उसम ये पदस्ता भी थे जो कल से फरार है सब इंस्पेक्टर भरती परीक्षा, पटवारी भरती परीक्षा, लीपिक भरती परीक्षा अब आपको बताते हैं कि मास्टर माइन का खुलासा कैसे हुआ दर असल इसी साल अप्रेल महीने में एसोजी के हथे चड़े डमी केंडिडेट रोशन लाल मीना से पूछताच हुई जिसमें मास्टर माइन के तौर पर इंटेलिजेंस विंग में तैनाथ सब इंस्पेक्टर मनीश मीना का नाम सामने आया ये भी पता चला कि रोशन ने सबसे पहले मनीश के लिए ही परीक्षा दी थी अब आपको ग्राफिक्स के जरीए समझाते हैं इन छे कैंडिडेट्स को कौन कौन से पद मिले हैं मनीश कुमार मीना सब इंस्पेक्टर दीपक कुमार कनिश्ट लीपिक दिनेश कुमार मीना पटवारी भरती परीक्षा महेश कुमार मीना कनिश्ट सहयक कंचनलाल मीना पटवारी भरती परीक्षा सागर मीना पटवारी भरती परीक्षा SOG की परताल में सामने आया कि रोशनलाल मीना ने गैंग के मास्टर माइंड सब इंस्पेक्टर मनीश के कहने पर कंचनलाल मीना और सागर मीना की जगहा भी डमी केंडिडेट बन कर परीक्षा दी पूश्टाश में सामने आया कि रोशन मीना खुद स्टेट लेवल की चौधा परिक्षाएं और सेंट्रल लेवल की स्छे परिक्षाओं में बैठ चुका है नेश मीना ये टॉंक में लैंड सिटल्मेंट कारेले में पदस्तापित है दिपक का फिजिकल नहीं हो पाया है इसलिए वो भी नहीं है पदस्तापित मैश मीना ये सेल्स टेक्स में दोसा में पदस्तापित है सागर मीना पटवारी की रूप में पदस्तापित है उसका पदस्तापन स्थाना में भी बता करें भले ही फरार चल रहे सब इंस्पेक्टर मनीश ने डमी केंडिडेट से परीशा दिलवाने वाला नेटवर्क खड़ा कर लिया हो लेकिन एसोजी ने इस गैन को ऐसे भेजा कि शातिर डमी केंडिडेट और सरगना का भाई और मामा एसोजी के हत्थे चड़ गए है जबकि तीन अन्य आरोपी फरार चल रहे हैं जिनके तलाश में एसोजी लगी हुई है जैपुर से विश्णु शर्मा के रिपोर्ड न्यूज 18 राजस्थान